नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Shiva online classes में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी लेकर आया हूं। तो दोस्तों, खुशखबरी यह है कि इंडियन army में भर्ती प्रक्रिया शुरू हो गई है। बात को पहले पूरी सुन लेना, उसके बाद में आप अपने कमेंट करना, क्योंकि आप लोग क्या करते हैं कि बात को पहले सुने बिना ही कमेंट करने लगते हैं कि सर ये तो फेक न्यूज़ है, ये है वो है फलाना ढिमका। ठीक है, तो बात को पूरी सुन लिया करें, उसके बाद में अपने कमेंट करना शुरू किया करें। तो मैंने आपसे अभी कहा कि इंडियन army में रिक्रूटमेंट की जो प्रक्रिया है वो शुरू कर दी गई है। तो एकदम सही खबर है ये, आप बिल्कुल सही न्यूज़ सुन रहे हैं। शुरुआत में दोस्तों जो सिविल डिफेंस की पोस्ट होती हैं, जो कि army के बड़े-बड़े इंस्टीट्यूट, कॉलेज, स्कूल्स और army के सेंटर्स में होती हैं, उनकी भर्ती प्रक्रिया शुरू की गई है। जैसे आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं इस समय कि recruitment of the army group C post the Jammu and Kashmir rifles regiment centre Jabalpur MP. तो JAK Rif यानी कि Jammu and Kashmir rifle regiment centre Jabalpur MP में ये दोस्तों भर्ती प्रक्रिया शुरू हुई है और इस भर्ती प्रक्रिया में काफ़ी ज़्यादा पोस्ट पे दोस्तों जो है वो आपकी भर्ती निकाली गई है। ठीक है, तो सबसे पहले तो आप देख सकते हैं यहाँ पे, सबसे पहले यहाँ पे दोस्तों स्टेनोग्राफर, उसके बाद में ड्राफ्टमैन, Cook, Bootmaker, टेलर, safaiwala यानी कि MTS, वॉशरमैन, Barber और MTS माली के पद पर जो है वो भर्ती निकली है। तो एक एक करके दोस्तों मैं आपको सभी के बारे में बिल्कुल तरीके से बताऊंगा, लेकिन उससे पहले मैं आपके लिए ये बता दूं दोस्तों कि ये जो भर्ती है दोस्तों, इसमें आपको जो फॉर्म अप्लाई करने हैं वो 18 मई 2022 से पहले आपको करने हैं। ठीक है, तो 18 मई 2022 से पहले आप अपने जो फॉर्म होंगे वो इस पते पर भेज देंगे, selection board group C post JAK Rif यानी कि Jammu and Kashmir rifle Jammu and Kashmir rifle regiment centre Jabalpur cantt, pin है आपका 482001। ठीक है, तो इस पते पर दोस्तों आप अपनी 18 मई 2022 से पहले जो भी एप्लीकेशंस हैं, जिस पोस्ट के लिए आप एलिजिबल हैं उसमें आप भेज सकते हैं, यानी कि अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों अब आपको मैं बता दूं इस भर्ती प्रक्रिया की जो है वो मेन मेन बात है। सबसे पहले दोस्तों स्टेनोग्राफर की भर्ती के बारे में आपको बताऊंगा। टोटल वैकेंसी दोस्तों वन है जो कि जनरल की है। तो अगर आप जनरल कैटेगरी से हैं तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। इसके लिए दोस्तों आपको टाइपिंग, उसके बाद में शॉर्ट हैंड और ट्वेल्थ क्लास पास होना जरूरी है। ठीक है, नेक्स्ट आती है दोस्तों ड्राफ्टमैन की। ठीक है, ड्राफ्टमैन की जो भर्ती है इसमें दोस्तों टोटल वैकेंसी एक ही है और मैट्रिकुलेशन या फिर इक्विवेलेंट। तो आप मैट्रिकुलेशन होना चाहिए, three year diploma in civil engineer और one year experience in the trade. ठीक है, तो आपको जो ड्राफ्टमैन की ट्रेड है उसमें आपका वन ईयर का एक्सपीरियंस भी होना जरूरी है।
उसके बाद में हम दोस्तों बात करेंगे Cook की, ठीक है। तो Cook की भर्ती के लिए दोस्तों आपको क्या करना होगा, टोटल जो वैकेंसीज हैं <coughs> सॉरी वो हैं आपकी आठ, जनरल के लिए तीन हैं दोस्तों। उसके बाद में मैं आपको ऊपर से दिखा देता हूँ, एसटी के लिए दो, ओबीसी के लिए एक और ईडब्ल्यूएस यानी कि इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन के लिए है दो और एक्स सर्विसमैन ईएसएम के लिए हैं एक। टोटल वैकेंसीज आठ हैं। इसी तरह से दोस्तों Bootmaker के लिए तीन वैकेंसी हैं, तीनों जनरल की हैं। टेलर के लिए दो वैकेंसी हैं, MTS के लिए तीन वैकेंसी हैं, वॉशरमैन के लिए दो, Barber के लिए तीन और MTS के लिए एक वैकेंसी है। तो दोस्तों इसकी मैं अभी आपको क्वालिफिकेशन बता देता हूं, जैसे कि मैं आपको स्टेनोग्राफर के बता चुका हूं, ड्राफ्टमैन के बता चुका हूं। अब हम बात करेंगे Cook. तो अगर आप Cook की पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको टेंथ क्लास पास होना जरूरी है, आपको अपनी ट्रेड यानी कि इंडियन कुकिंग में जो है वो नॉलेज होना जरूरी है और must have one year experience in trade, ठीक है। तो आपकी जो ट्रेड है Cook ट्रेड, इसमें आपके लिए वन ईयर का एक्सपीरियंस जरूरी है। तो आप कहीं से भी ये सर्टिफिकेट लगाना पड़ेगा कि आपके लिए वन ईयर का एक्सपीरियंस है। उसके बाद में आता है दोस्तों Bootmaker. Bootmaker के लिए भी दोस्तों टेंथ क्लास पास होना जरूरी है। Should be able to carry out all canvas, ठीक है। तो आपके लिए जो है वो कैनवास के लिए कैरी आउट करना जरूरी है, टेक्सटाइल एंड फीचर्स रिपेयर। उसके बाद में दोस्तों आपको बूट के लिए भी रिपेयर करना जरूरी है, बूट और इक्विपमेंट के लिए। तो आपके लिए थोड़ी छोटी मोटी इनकी नॉलेज होगी तो आप हो जाएंगे पास, ठीक है। उसके बाद में टेलर है दोस्तों, आईटीआई पास होना चाहिए और टेंथ क्लास होना चाहिए। उसके बाद में दोस्तों MTS, वाशरमैन, Barber और MTS माली के लिए आपकी जो क्वालिफिकेशन है वो है आपकी टेंथ पास, ठीक है। और आपका वन ईयर एक्सपीरियंस होना चाहिए आपके ट्रेड में। अगर आप MTS safaiwala की ट्रेड में अप्लाई कर रहे हैं, वॉशरमैन, Barber या फिर MTS, इनके लिए आपको टेंथ पास ही होना जरूरी है। तो दोस्तों अब मैं आपको बता चुका हूं कि ये कौन-कौन सी पोस्ट में भर्ती है और इन सभी पोस्ट के लिए दोस्तों जो आपकी एज लिमिट है वो दी गई है अट्ठारह से पच्चीस साल। अब दोस्तों अगर आप एक्स सर्विसमैन हैं तो एक्स सर्विसमैन भी यानी कि जो army से रिटायर्ड हैं वो भी इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। उनके लिए अपर एज लिमिट जो भी लागू है वो उनको मिलेगी, ठीक है। तो दोस्तों ये थी भर्ती से संबंधित जानकारी। आप देख सकते हैं, अगर आपको ऐसा लगे कि ये फेक जानकारी है तो दोस्तों एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर निकालिए, सोलह से बाईस अप्रैल का आपको ये भर्ती पेज नंबर चौदह पे मिल जाएगी, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, अगर आपको इस भर्ती से संबंधित और कोई भी चीज़ पूछनी है तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, वहां से हमसे पूछ सकते हैं। अब हम बात कर लेते हैं दोस्तों आपके लिए एप्लीकेशन फॉर्मेट। तो एप्लीकेशन जो है वो आपको कहीं से भी डाउनलोड करने की ज़रूरत नहीं है। ये दोस्तों एप्लीकेशन का फॉर्मेट दिया गया है, आप इसको हाथ से भी लिख सकते हैं या फिर आप टाइप भी करा सकते हैं। तो ये आपका दोस्तों एप्लीकेशन का फॉर्मेट हो गया। उसके बाद में कंटिन्यूड है ये पेज नंबर पंद्रह पे, तो मैं आपको दिखा दूँ। इस एप्लीकेशन फॉर्मेट का आप जो है वो स्क्रीनशॉट लेके किसी भी कैफ़े पे जाइए, कहीं से भी टाइप कराइए और आप इस एप्लीकेशन के लिए जो मैंने पता बताया उसमें टाइम जो भी लिमिट बताई थी उससे पहले भेज दीजिए। उसके बाद में दोस्तों ये है आपका बाकी का जो एप्लीकेशन का फॉर्मेट है।
ठीक है, ये है। उसके बाद में और भी नीचे है, आप देख सकते हैं यहाँ से लेके यहाँ तक और ये यहाँ से लेके आपका यहाँ तक जो है वो आपका एप्लीकेशन का फॉर्मेट है। ठीक है, तो चलिए दोस्तों, अगर आपको इस भर्ती से संबंधित कोई भी जानकारी मुझसे पूछनी है तो आप बेझिझक हमसे बात कर सकते हैं हमारे टेलीग्राम चैनल पे, हमारे व्हाट्सअप नंबर पे। तो चलिए दोस्तों, उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको पसंद आई होगी और इस वीडियो में आप अप्लाई ज़रूर करेंगे। तो कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत। और दोस्तों, वीडियो को फिनिश करने से पहले आपको एक चीज़ और बता देना चाहता हूँ जो कि मैं बताना भूल गया, सॉरी। ये जो भर्ती है वो पूरी ऑल इंडिया के लिए भर्ती है। आप इंडिया के किसी भी स्टेट के रहने वाले हैं, इस भर्ती में अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार।